Students welcome back to my YouTube channel S B study classes nine three three five पर। तो कैसे हो स्टूडेंट आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी तरीके से चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में हम लेकर आए हैं क्लास 12 हिंदी के बारे में, कक्षा 12 हिंदी या क्लास ट्वेल्थ हिंदी के बारे में। इस वीडियो के अंदर आपका जो एक चैप्टर है खंड का, सो संस्कृत का सुभाषी रत्नानि या सुभाषी रूपी रत्न, इस चैप्टर के बारे में हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको बोर्ड एग्जाम 2023 के अंदर 16 फरवरी को बोर्ड एग्जाम देना है तो ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक आपको अवश्य ही देखना है। इस वीडियो के अंदर मैं पाँच नंबर आपके बिल्कुल पक्का करने वाला हूँ, आपको इसमें कोई भी दो राय नहीं हो सकती, पाँच नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा। बस आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिएगा। अगर पाँच नंबर आपके क्लियर नहीं होते तो आप हमें तुरंत कमेंट करिएगा, आपकी इच्छा है जो। ठीक है स्टूडेंट, मैं आज की इस वीडियो में क्लियर ही करके रहूँगा कि पाँच नंबर आपको कैसे लेना है। सुभाष रत्नानी चैप्टर से लगभग हंड्रेड परसेंट चांस है कि आपके पाँच नंबर क्लियर हो जाएंगे। अगर आपकी किस्मत ही खराब हो तो ना हो, लेकिन लगभग आपके नंबर इस वीडियो के अंदर क्लियर हो जाएंगे। तो देखिए, इस चैप्टर के बारे में हम बात करेंगे। आप लोगों को पता होना चाहिए कि इस चैप्टर से लगभग हंड्रेड परसेंट श्लोक आता जरूर है। सबसे ज़्यादा अगर कोई श्लोक आता है तो इसी चैप्टर से आते हैं। तो इसी चैप्टर के श्लोक के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो आइए हम वीडियो को लेट ना किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जिससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल के आइकन को क्लिक कर लेना, ताकि आगे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो देखिए, सबसे पहला श्लोक क्या है। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहला श्लोक है कि भाषा सुमुख्य मधुरा दिव्य गिरण भारती तस्य हि मधुरम काव्ये तस्मदापि सुभाषितम। यानी कि जो श्लोक है, इस श्लोक को आपको संदर्भ तथा व्याख्या की बात करेगा, आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछेगा। जैसा कि भाषा सुमुख्य मधुरा दिव्य गिरण भारती, यानी कि जो संस्कृत भाषा है वो भाषा मुख्य मधुरा, वो सभी भाषाओं में सबसे मुख्य और मधुर है। दिव्य गिरण भारती और सबसे सुंदर है और सबसे सुशोभित भाषा जो है वो हमारी भाषा संस्कृत है। उसमें भी तस्य हिम मधुरा काव्यम, और लेकिन उसमें भी सबसे अगर मधुर की बात की जाए तो उसमें जो काव्य है वो सबसे ज़्यादा मधुर है। जो उसका काव्य है वो सबसे ज़्यादा मधुर है। तस तस्मदापि तस्मदपि उसमें भी क्या और उसमें भी क्या, उससे ज़्यादा भी क्या मधुर है, सुभाषितम। उसके जो श्लोक हैं, जो इस तरीके से श्लोक आते हैं, वो उसमें और उसकी शोभा बढ़ाते हैं। यानी कि अगर आपका इसकी ओरली अनुवाद की हम बात करें तो संस्कृत भाषा सभी भाषाओं में मधुर मधुर है और सभी भाषाओं की जननी है। और गिर दीवड़ भारती तस्हिम काव्य, और उसमें भी सबसे सुंदर होने के साथ साथ अगर इसकी सुंदरता और सुशोभा सुशोभिता को क्या बढ़ाता है, जो काव्य है वो इसकी और सुंदरता को बढ़ा देता है। तस्य सुभाषितम, और इसके जो श्लोक हैं वो सबसे ज़्यादा सुंदर हैं। तो अगर हम इसके संदर्भ और व्याख्या कैसे लिखेंगे की बात करें, देखिएगा।
आपको बोर्ड पेपर के अंदर कॉपी मिलेगी, कोई भी क्वेश्चन नंबर हो सकता है, उसमें आपको कुछ इस तरीके से भाषा मुख्य, देखिए इस तरीके से आपको कुछ लिखकर और फिर लास्ट डॉट डॉट करके आपको सुभाषितम लास्ट का लिख देना है, ठीक है। तो इससे एग्जामिनर को ये पता चलेगा कि आपने किस श्लोक को लिखने का प्रयास किया है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि इसका संदर्भ क्या होगा। संदर्भ देखिए, इसमें जो भी श्लोक है सभी का संदर्भ एक होने वाला है। देखिए संदर्भ हम लिखेंगे, यह गद्यांश श्लोक श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत का संस्कृत जो भाग है, भाग में संकलित सुभाषि रत्नानि नामक पाठ से अवतरित है। आपको संदर्भ में बस इतना ही लिखना है। अब बात आती है अनुवाद की। अनुवाद जैसा कि हम जो आपको बता रहे हैं, अनुवाद आप ऐसे ही लिख देंगे। क्या लिखेंगे इसका अनुवाद? भाषा सुमुख्य मधुरा दिव्य गिरण भारती। इसका आप अनुवाद लिखेंगे कि जो संस्कृत भाषा है वो सभी भाषाओं की जननी है और सभी भाषाओं में सबसे अच्छी, सुंदर और सुशोभित भाषा है और संस्कृत भाषा सबसे सभी भाषाओं की जननी और सबसे सुंदर भाषा है। और उसमें भी सुंदरता उसकी कौन बढ़ाता है, तो वो जो काव्य है वो उसकी और सुंदरता बढ़ाता है और इसके जो श्लोक हैं वो जीवन में प्रेरणामय होते हैं। तो ये श्लोक आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। आइए नेक्स्ट श्लोक देखते हैं। श्लोक नंबर दो देखिए स्टूडेंट। विद्या विवादय धनम मदाय शक्ति परिणा पीड़मनाय खलस्य साधो विपरीत तमय जना दानय चारक्षणे। इसका श्लोक का मतलब अगर इसकी हमें संदर्भ लिखना है, अगर इसका हमें संदर्भ और व्याख्या लिखना है तो संदर्भ में हम क्या करेंगे कि इसमें जो भाषा सुमुख्य लिखा है वहां पर लिखेंगे विद्या विवाद है, और जो यहाँ पर लिखा है सुखातिनम तो लिख देंगे रक्षणाय। इस तरीके से आपको संदर्भ तो यही लिखना है, कुछ भी इसमें चेंज नहीं करना। अनुवाद आप लिखिएगा, यानी कि देखिए विद्या विवादे धनम मदाय, यानी कि विद्या किसके लिए होनी चाहिए? जो विद्या होती, देखिए यहां से आप समझिए, खलस से मतलब होता है मूर्ख लोग। जो मूर्ख होते हैं वो क्या करते हैं, विद्या विवाद है, विद्या जो है उसको किसमें ले जाते हैं, विवाद करने में खर्च कर देते हैं। जो विद्या उनके पास है वो उसको किसमें खत्म कर देते हैं, विवाद करने में। धन मदाए, धन किसमें खर्च कर देते हैं, मूर्खता में, अलग यानी कि गलत जगहों पे सख्त कर देते हैं। मदाए मतलब होता है कि किसी को परेशान करना, किसी को यानी कि किसी को परेशान करके उस पर धन खर्च कर देता है ऐसी वैसी जगह पे, ठीक है। शक्ति परेक्षणा पीड़ना है, और जो उनके पास शक्ति है, किसके, मूर्ख लोगों के पास, खलस से, वो क्या करते हैं, किसी को पीड़ा दुख दर्द देने में खर्च कर देते हैं। लेकिन खलस्य साधो विपरीत, मेत जनाए, यानी कि जो इसी के विपरीत जो साधु लोग होते हैं, जो साधु जो होते हैं, जो साधु संत होते हैं, वो क्या करते हैं? विपरीत होते हैं। किनके? खलस, यानी कि मूर्ख लोगों के विपरीत होते हैं। वो विद्या को किसमें खत्म करते हैं? दानाए। जो विद्या किसको खर्च करते हैं? जनाए, जानना यानी कि शिक्षा में खर्च करते हैं। और धन किसमें खर्च करते हैं? दान में। जो उनके पास धन होता है उसको दान करते हैं। और जो उनके पास शक्ति होती है वो रक्षणाए, यानी कि रक्षा करने के लिए खर्च करते हैं। तो I hope ये भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट श्लोक क्या है? श्लोक नंबर तीन, सुखार्थिन कुतो विद्या सुखार्थिन सुखम विद्यार्थिन सुखम सुखार्थिन बा तजत विद्या विद्यार्थिन बा तजेतम सुखम। इसका भी आप श्लोक संदर्भ तो वही लिखेंगे जो हर श्लोक में आपको लिखना है कि यह गद्यांश श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत भाग में संकलित सुभाषित रत्नानि नामक पाठ से अवतरित है। ठीक है, अगर इसकी हम अनुवाद की बात करें तो सुखार्थिन कुतो विद्या, सुखार्थिन कुतो विद्या, जो सुख को चाहते हैं उनके पास विद्या कहाँ है। ठीक है, कृतो विद्यार्थिन सुखम, अगर जिनके पास सुख है उनके पास विद्या नहीं है। समझिए इसका मान, इसका कहना, इसका अंतर क्या है। सुखार्थिन कुतो विद्या, सुखार्थी अगर है तो उसको विद्या त्याग देना चाहिए। सुख चाहते हैं तो आपको विद्या नहीं आपके पास हो सकती है। अगर आप विद्या चाहें तो आप सुख नहीं रह सकते हैं। अगर आपको विद्या ग्रहण करनी तो आप सुख नहीं रह सकते। देखिए, सुखार्थिन बात त्यजत विद्या, अगर आपको सुख रहना है, सुखी रहना है तो विद्या त्याग देनी चाहिए। अगर आपको विद्यार्थी व तजे सुखम, अगर आप विद्यार्थी का जीवन यापन करने चाहते हैं, विद्या लेना चाहते हैं, तो आपको क्या त्याग, त्याग देना चाहिए? त्याग देना चाहिए, सुख त्याग देना चाहिए। इस तरीके से आप इसकी हिंदी लिखेंगे। तो I hope ये, ये सभी श्लोक आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। ये तीन श्लोक आप अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, हो सके तो अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। हम मिलेंगे एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टूडेंट जय हिंद, वंदे मातरम।